आज दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने के लिए जा रहा हूं कि मैंने न्यूज़लेटर बिजनेस को ही क्यों पसंद किया। करने को तो मैं बहुत सारे बिजनेस कर सकता था, मैं बहुत सारे ऑनलाइन बिजनेस भी कर सकता था, लेकिन मैंने सिर्फ न्यूज़लेटर बिजनेस को ही क्यों चूज किया। खास करके मैं एक ऐसा बंदा नहीं हूं कि पहली बार कोई बिजनेस करने के लिए जा रहा हूं और मुझे अपॉर्चुनिटी मिल गई तुक्के से और मैंने न्यूज़लेटर बिजनेस शुरू कर दिया और मैं सफल हो गया, ऐसी बात नहीं है। न्यूज़लेटर बिजनेस से पहले भी मैंने बहुत सारे साइड हसल किए हैं, मैंने ऑफलाइन बिजनेस में भी एक्सपीरियंस लिया है और एट द एंड मैंने न्यूज़लेटर बिजनेस यदि शुरू किया है तो इसके पीछे कोई कारण होगा, वही कारण मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। और यदि आप एक ऐसे पर्सन हो जो कि बिजनेस करना चाहते हो, बिजनेस में इंटरेस्ट है और आप शुरू नहीं कर पा रहे हो, फिर क्या रीजन है कि आप बिजनेस शुरू नहीं कर पा रहे हो, इसका भी मैं आपको आंसर दे दूंगा। और मैंने खास करके न्यूज़लेटर बिजनेस को क्यों चूज किया है और अर्निंग के बारे में भी दोस्तों मैं बात कर दूंगा कि यदि आपने न्यूज़लेटर शुरू कर दिया है या फिर आप करने वाले हो, फिर आपको पता नहीं है कि ये बिजनेस कैसे पैसे कमाते हैं। मैं आपको एक छोटा सा सिर्फ इनकम सोर्स बताऊंगा न्यूज़लेटर का, जो लैक्स ऑफ रुपीस का यहाँ पे प्रॉफिट देता है पर मंथ का एज अ साइड हसल। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मैंने न्यूज़लेटर बिजनेस को क्यों शुरू किया। देखिए, बिजनेस शुरू करने के पीछे एक पूरा प्रैक्टिकल कह सकते हैं कि आप रिसर्च, रिसर्च होता है। एक रिसर्च आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, एक कंक्लूजन आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। आपके माइंड में यदि कोई बिजनेस आइडिया है, ध्यान से सुनिए दोस्तों, यदि आपके माइंड में कोई बिजनेस आइडिया है, यदि आप आज शुरू नहीं कर सकते, यदि आप वापस रिपीट कर रहा हूं, आज शुरू नहीं कर सकते, ये मेरी बात लिख के ले लीजिए कि आप एक महीने बाद भी शुरू नहीं कर सकते, आप एक साल बाद भी शुरू नहीं कर सकते, आप तीन साल बाद भी शुरू नहीं कर सकते। सुनने में बुरा लगेगा, मुझे पता है कि आपके माइंड में बहुत सारे बिजनेस आइडियाज होंगे। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं दोस्तों, क्योंकि ये मैंने अपनी लिखी हुई बात नहीं है, ये बात यहां पे बिजनेस रिसर्च से निकल के आई हुई बात है कि 99% जो ये बिजनेस के कहते हैं ना कि, अ, एस्पिरेंट होते हैं कि हमें बिजनेस करना है लेकिन हम कर नहीं पा रहे। यही दोस्तों मेरे साथ था। मैं जो भी बिजनेस हो सकते थे पहले मैंने ट्राई किए, छोटे मोटे साइड हसल वाले, फिर मैं एक बड़ा बिजनेस का यहाँ पे रास्ता आइडेंटिफाई कर रहा था। बड़ा बिजनेस का रास्ता, अ, ओयो के फाउंडर रितेश अग्रवाल को यहाँ पे मैंने एज अ इंस्पिरेशन लिया था एक टाइम पे कि मुझे भी ऐसी एक कंपनी बनानी है।
यही ख्याल में मेरे तीन से चार महीने गए थे एक टाइम पे। मैंने तीन से चार महीना जो अपना काम था थोड़ा बहुत कर लेता था और एक इमेजिनरी वर्ल्ड में चला गया था, बिजनेस के इमेजिनरी वर्ल्ड में। ये करूंगा, वो करूंगा, ये बना दूंगा, वो बना दूंगा। तीन से चार महीने वेस्ट हो गए। फिर मुझे यहाँ पे एक रिसर्च ये मिला, और दोस्तों research really eye opening research था कि बॉस यदि आप किसी बिजनेस आइडिया के बारे में सोच रहे हो और आप शुरू आज नहीं कर पा रहे हो, मींस आप एक साल बाद भी नहीं कर पाओगे, आप पांच साल बाद भी नहीं कर पाओगे। इसके पीछे का सबसे तगड़ा रीजन ये है कि आपके पास में बिजनेस को शुरू करने के लिए जो रिसोर्सेस चाहिए नहीं है। रिसोर्सेस दोस्तों दो तरीके के होते हैं। पहला जो रिसोर्स होता है फाइनेंस का रिसोर्स होता है, सेकंड जो रिसोर्स होता है नॉलेज का रिसोर्स होता है, और नॉलेज के साथ ही दोस्तों सेकंड जो रिसोर्स होता है नेटवर्किंग का रिसोर्स होता है। रितेश अग्रवाल का शायद जो फाइनेंस का बैकग्राउंड था मुझसे अलग था, उनका जो नेटवर्किंग का और नॉलेज का जो रिसोर्स था मुझसे अलग था। ये बात की मुझे क्लियरिटी मिल गई दोस्तों, और तब जाके मैंने एक प्रैक्टिकल वे में नया बिजनेस आइडेंटिफाई करना शुरू किया कि कौन सा एक ऐसा बिजनेस है जो कि मैं आज अभी शुरू कर सकता हूं और मेरे माइंड में जो एक ड्रीम अमाउंट है क्या मैं अचीव कर सकता हूं। ये दो कैटेगरी मैंने रख दी जब मैं बिजनेस के बारे में रिसर्च कर रहा था। रिसर्च का मतलब होता है दोस्तों महीनों तक आप लैपटॉप में लगे हुए हो, आपको एक कहीं पे कुछ मिलता है, आप वहीं से डीप में जाते हो और आप उनके डीप एंड तक पहुंच जाते हो और आप वहां से बहुत कुछ आइडेंटिफाई करते हो और आप समझ गए बात को, एक पूरे गुच्छे की तरह, एक पूरे ट्री की तरह होता है एक रिसर्च करना। यहां से निकले यहां तक पहुंचे और एट द एंड आपको कहते हैं जैसे फल मिलता है वैसे ही कोई बिजनेस मिलता है अपॉर्चुनिटी वाला। वैसे ही दोस्तों मैंने दो यहां पे अपनी कंडीशन रखी थी। एक ग्रेट बिजनेस जब मैं फाइंड कर रहा था, दो कंडीशन के साथ में चल रहा था। पहला मेरा ये कंडीशन था कि एक ऐसा बिजनेस शुरू करूंगा जो मैं आज के दिन पे ही कर सकता हूं। सेकंड मेरी कंडीशन ये थी कि मैं अपना जो माइंड में ड्रीम अमाउंट है जो करोड़ों का है, क्या मैं अचीव कर सकता हूं बिजनेस से, तभी मैं वह बिजनेस को यहां पे शुरू करूंगा। न्यूज़लेटर दोस्तों जब मैंने इस बिजनेस को चूज किया, मैंने बहुत सारी case study successful newsletter entrepreneur की रीड की। उनकी दोस्तों सिर्फ सक्सेस केस स्टडी नहीं, उनके न्यूज़लेटर की जर्नी कैसे शुरू हुई, कैसे उन्होंने Newsletter Business शुरू किया और Newsletter Business से पहले वे कितने धंधे बना चुके थे, वे धंधे यहाँ पे कह सकते हैं छोड़ने के बाद, बेचने के बाद, क्लोज करने के बाद उन्होंने Newsletter Business शुरू किया और उन्हें सफलता मिली। ये सारा डीप डाइव रिसर्च करने के बाद मैंने Newsletter Business शुरू किया, क्योंकि यहां पे मेरी जो पहली कंडीशन थी क्या मैं आज शुरू कर सकता हूं। न्यूज़लेटर एक ऐसा बिजनेस है जो आप आज शुरू कर सकते हैं।
ये बात में दोस्तों सच्चाई क्यों है? क्योंकि मैंने ये किया दो महीने पहले पूरा ट्यूटोरियल डाल दिया, क्योंकि जब मैंने शुरू किया था एक साल पहले मुझे कोई ट्यूटोरियल देने वाला नहीं था, इसलिए मुझे अपने हिसाब से रिसर्च करना पड़ा था। एक दो महीने पहले मैंने ट्यूटोरियल डाला, बहुत सारे यहाँ पे एस्पिरेंट, बिजनेस एस्पिरेंट ने न्यूज़लेटर शुरू कर दिया। मीन्स आप समझ सकते हो कि एक ऐसा बिजनेस है जो आज शुरू हो सकता है, जो बिजनेस आज शुरू हो सकता है वही बिजनेस आप रियलिटी में प्रैक्टिकली कर सकते हो। अदरवाइज जो चीज आप आज शुरू नहीं कर सकते बॉस, वे आप एक साल बाद भी नहीं कर सकते। मैंने जैसे कि दो रीजन दिए ना, पहला resource in terms of finance, resource in terms of networking and यहाँ पे नॉलेज। अब मैं आपको सेकंड रीजन बताता हूं कि मेरे माइंड में जो एक आप कह सकते हैं dream amount, can I achieve like an three lakh dollar, four lakh dollar, तीन चार करोड़। ये रिसर्च करते टाइम दोस्तों यहाँ पे मैं एक बहुत ही स्मार्ट तरीके तरीके से रिसर्च करता हूं। मैं जो कोई भी बंदा होता है किसी भी बिजनेस में, मैं उनका पास्ट का बैकग्राउंड चेक करता हूं और मैं उनका करंट बिजनेस चेक करता हूं। एग्जांपल देता हूं मैं आपको कि मैंने इस बिजनेस को फाइनली एट द एंड क्यों शुरू कर दिया, क्योंकि देखिए मैं यदि तीन या चार साल से कोई बिजनेस में यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट साइड हसल वाले बिजनेस में यदि ट्राई कर चुका होता हूँ और फिर मैं कोई एक ऐसा बिजनेस चूज करता हूँ, तो मैं यहाँ पे बहुत सारी चीजें छोड़ के किसी एक बिजनेस को चूज करता हूँ, तो मुझे यहाँ पे अपने आप को कन्विंस करना पड़ता है। मैं जो रिसर्च करता हूँ, रिसर्च में भी दम होना चाहिए ना। ये जो रिसर्च मैंने फाइनली किया था मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सेम पार करके एक एंटरप्रेन्योर है, न्यूज़ लेटर एंटरप्रेन्योर, जिन्होंने हसल बिल्ड किया और 27 मिलियन अराउंड डॉलर में उन्होंने बेचा, यानी कि 100 करोड़ प्लस का उन्हें प्रॉफिट मिला दोस्तों। चार साल में न्यूज़ लेटर बिजनेस से उन्हें 100 करोड़ प्लस का प्रॉफिट मिला। मुझे 100 करोड़ नहीं कमाने, मुझे पता है कि वे अमेरिका में न्यूज़ लेटर बना रहे थे, इसलिए उन, उनको 100 करोड़ का यहाँ पे क्या मिला, प्रॉफिट मिला। हम उनकी इकोनॉमी से पीछे, डेवलपिंग कंट्री है, तो हम यहाँ पे यदि 50% भी कट लेके चलते हैं तो जो एक वैल्यूएशन बनती है सब्सक्राइबर बेस पे, वह तगड़ी बनती है। मैंने कैसे अपने रिसर्च को डन किया ये मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सेम पर दोस्तों एक ऐसा पर्सन था जो कि अपना हाई स्कूल को ड्रॉप आउट कर देता है। क्यों हाई स्कूल को ड्रॉप आउट कर देता है ये मैं आपको बता रहा हूं। एयरबीएनबी जब शुरू हुआ था दोस्तों, एयरबीएनबी सेम पर इतना तगड़ा एंटरप्रेन्योर था कि जब एयरबीएनबी शुरू कर हो रहा था तब टॉप थर्टी एम्प्लॉय में सेम पार एयरबीएनबी को ज्वाइन करने के लिए अपनी हाई स्कूल ड्रॉप आउट कर देता, अपनी हाई स्कूल छोड़ देता है। समझ सकते हो कितने लेवल पे वह बंदा अपने कॉलेज टाइम से, हाई स्कूल टाइम से स्मार्ट था कि उन्हें पहले से एक ऐसी कंपनी के बारे में पता चल गया था कि ये कंपनी बड़ी होने वाली है। आज एयरबीएनबी दोस्तों दुनिया की one of the most successful company में से एक है। मैं आपको एक और चीज बताता हूं कि मैं किसी भी पर्सन की जब यहाँ पे केस स्टडी रीड करता हूं तब मैं ये देखता हूं कि क्या मेरी कंडीशन के साथ, मेरे बैकग्राउंड के साथ इस पर्सन की केस स्टडी मैच हो रही है। मैं यहाँ पे मुकेश अंबानी के लड़के की जो स्टोरी होती है अपने साथ मैच नहीं करता, क्योंकि मुकेश अंबानी के लड़के अनंत अंबानी का जो फैमिली बैकग्राउंड है वे मुझसे यहाँ पे डिफरेंट होता है, 99% इंडियन से डिफरेंट होता है। इसलिए दोस्तों मैंने सेम पार्क का जब बैकग्राउंड यहाँ पे चेक किया, तब सेम पार्क के बैकग्राउंड में दोस्तों समझ लीजिए, वह बंदे के पास सिर्फ अपने सर्वाइवल के पैसे थे। सर्वाइवल के पैसे मीन्स यहाँ पे आज काम किया, आज मैकडी में काम किया, आज पैसा आया और आज यहाँ पे अपना खर्चा चलेगा। ये बंदा दोस्तों अपने करियर की वैसे शुरुआत करता है। समझ लीजिए, सेम पार सबसे पहले एयरबीएनबी में जॉब लेने के लिए हसल करता है, जॉब नहीं मिल पाती, हाई स्कूल ड्रॉप आउट कर देता है, एयरबीएनबी में जॉब नहीं मिल पाती कुछ रीजन की वजह से। बाद में एक फूड बिजनेस शुरू करता है, बर्गर का फूड बिजनेस शुरू करता है। बाद में एक रूममेट मैचिंग कंपनी शुरू करता है, फिर हंड्रेड थाउजेंड डॉलर में वह कंपनी बेच देता है। और भी दो तीन साइड बिजनेस करता है, एक इवेंट बिजनेस करता है। इतने सारे बिजनेस करने के बाद 6 से 8 साल का एक्सपीरियंस बिजनेस में लेने के बाद सेम पार न्यूज़लेटर का बिजनेस शुरू करता है एट द एज ऑफ 24। और शुरुआत कहां से की थी? बंदे के पास सिर्फ इतने पैसे थे कि अपना खाने का खर्चा ही निकाल सकता था। और एक चीज मैं आइडेंटिफाई करता हूं कि क्या इस बंदे के पास कोई कोडिंग का नॉलेज था, कोई एजुकेशन का नॉलेज था? सेम पार्क के पास एजुकेशन का नॉलेज नहीं था। मीन्स सारी कंडीशन कह सकते हैं कि जो हमारी कंडीशन होती है 99% इंडियन की, बहुत तगड़ा फाइनेंस बैकग्राउंड नहीं होता है। सेम पार्क का भी नहीं था, कोडिंग का भी नॉलेज नहीं होता है, सेम पार्क के पास भी नहीं था। बहुत सारे पर्सन के पास यहाँ पे बिजनेस का भी प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं होता है, लेकिन सेम पार्क के पास था। वे 6 से 8 साल यहाँ पे बहुत सारे बिजनेसेस करता है, जैसे मैंने 3 से 4 साल बहुत सारे बिजनेसेस ट्राई किए और एट the end same पर घुसा न्यूज़लेटर के बिजनेस में और उन्हें सफलता मिल गई। कह सकते हैं कि at the age of 30 ये बंदा आज मल्टी मिलियनर बन चुका है, from nothing to multi millionaire. उनको 6 साल लग गए एक ऐसे बिजनेस को आइडेंटिफाई करने में जो उन्हें तगड़ा सक्सेस दिला सकता है विदाउट ग्रेट कह सकते हैं कि बाय बोन स्किल के। ये पहली साइन हो गई कि ये बंदे की सेम पार्क की सारी जो चीजें हैं वे मेरे चीजों से मैच हो रही है, इसलिए मैंने न्यूज़लेटर बिजनेस शुरू किया। सेकंड मैं आपको दोस्तों रीजन बता दूं, मैंने सिर्फ एक एंटरप्रेन्योर को स्टडी नहीं किया है, एक और एंटरप्रेन्योर है सानपुरी करके। सानपुरी दोस्तों बहुत सारे बिजनेस ट्राई करते हैं और कॉलेज से ही स्टार्टअप करते हैं, बहुत सारे स्टार्टअप फेल होते हैं। उनका एक स्टार्टअप यहाँ पे सक्सेसफुल होता है बीबो करके, जो टेक कंपनी थी। बाद में वे एक ई कॉमर्स का भी बिजनेस करते हैं और एट द एंड रिसेंटली वे मिल्क रोड करके न्यूज़ लेटर शुरू करते हैं और न्यूज़ लेटर को सोल्ड आउट करते हैं।
जो स्मार्ट पर्सन होता है ना, स्मार्ट पर्सन, दुनिया के स्मार्ट पर्सन में से एक स्मार्ट पर्सन है दोस्तों ये सारे। इतनी स्किल भी नहीं होती है, ना ही तो कोडिंग का, जैसे कि सेम पार, ना ही तो कोडिंग का नॉलेज, ना ही तो फाइनेंस का बैकग्राउंड, फिर भी दोस्तों बहुत बड़े अमाउंट पे जो वेल्थ क्रिएट कर लेते हैं ना बंदे, यदि आप सिर्फ उनके स्टेप भी फॉलो करते हो ना, आप उनका फाइव टू टेन परसेंट भी बॉस अचीव कर लेते हो ना, मीन्स आपको यहाँ पे ग्रेट लेवल पे सफलता मिल जाती है। मैं दोस्तों यही फॉर्मूला अप्लाई करता हूँ। मैं अपनी दो कंडीशन देखता हूँ। सबसे पहली कंडीशन, क्या मैं ये बिजनेस आज शुरू कर सकता हूँ? यस बॉस, न्यूज़लेटर बिजनेस आज अभी शुरू हो सकता है। सेकंड, क्या जो सेकंड कंडीशन है, नेटवर्किंग, फाइनेंस, नॉलेज, ये तीनों चीज के हिसाब से क्या ये बैकग्राउंड मैच होता है? यदि होता है फिर यहाँ पे बिजनेस में शुरू करना चाहूंगा। मेरे माइंड में जो ड्रीम अमाउंट है, यदि ये बिजनेस से अचीव होता है, न्यूज़लेटर बिजनेस से अचीव होता है, बहुत सारे पर्सन ने अचीव किया है, इसलिए मैं इस बिजनेस को शुरू करता हूँ। एक नहीं दोस्तों, मैंने तो सिर्फ सेम पार का यहाँ पे केस स्टडी पूरा रीड नहीं किया था, मैंने उनकी लाइफ जर्नी दोस्तों पूरी रीड कर ली थी, तब जाके मैंने यहाँ पे एक केस स्टडी सेम पार की, एक यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ सानपुरी की, एक दोस्तों मैंने और एक लड़की की केस स्टडी देखी थी, एडवर्ड करके, एडवर्ड करके जो योलो इंटेल करके न्यूज़लेटर शुरू करती है। 25 ईयर तक दोस्तों एडवर्ड यहाँ पे एक कंपनी में जॉब करती है। 25 ईयर तक जॉब करने के बाद भी दोस्तों रिसेशन आया, कुछ भी आया, उनकी जॉब चली गई। 25 साल जॉब करने के बाद लड़की की जॉब चली गई और लड़की यहाँ पे एडवर्ड योलो इंटेल ट्रैवल में न्यूज़लेटर शुरू करती है और विद इन थ्री ईयर आज twenty thousand dollar per month तक पहुंच चुकी है। कितने हो गए? 14-15 लाख रुपए महीने का। अब आपको लगेगा कि ये सब तो यूएसए के एग्जाम्पल है, इंडिया के एग्जाम्पल तो है ही नहीं दोस्तों। देखिए, एक पैसे की एक बात होती है, जो बंदा जो कोई तरीके से पैसा कमाता है ना, बहुत ही कम पर्सन होते हैं शेयर करते हैं, अदरवाइज शेयर नहीं करते। अब मैं आपको बताता हूं कि पॉसिबिलिटी क्या है, न्यूज़लेटर बिजनेस से पैसा कमाने की पॉसिबिलिटी क्या है। दुनिया में जो भी धंधे चलते हैं, मार्केटिंग तो लानी पड़ेगी। यदि सेल नहीं लेके आए तो आप यहाँ पे सोच लीजिए कि धंधे का कोई मतलब नहीं है विदाउट सेल। मार्केटिंग चैनल का यूज किया जाता है, टाइम के हिसाब से मार्केटिंग चैनल चेंज होती रहती है। ईमेल मार्केटिंग का 40% का कन्वर्जेशन रेट है, जो भी मैं नंबर बोलता हूँ आप चेक कर सकते हैं गूगल पे। एवरेज दोस्तों 40% का कन्वर्जेशन रेट आज तक एक भी चैनल से नहीं निकला, ईमेल मार्केटिंग के करीब भी कोई नहीं है। तो ये जो न्यूज़ लेटर है एक हिसाब से मार्केटिंग चैनल हो गई। अब मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं। प्रैक्टिकल जब मैं आपको एग्जांपल दूंगा तब आप आसानी से यहां पे समझ पाओगे। एग्जाम्पल ले रहा हूं, मान के चलिए कि आपका स्टॉक मार्केट का न्यूज़लेटर है, आपने स्टॉक मार्केट का न्यूज़लेटर बनाया, ज्यादा नहीं, आपके टेन थाउजेंड न्यूज़लेटर के सब्सक्राइबर, कितने? टेन थाउजेंड न्यूज़लेटर के सब्सक्राइबर है। कैसे पैसे बनते हैं ये मैं आपको बता रहा हूं। टेन थाउजेंड न्यूज़लेटर सब्सक्राइबर के साथ देखिए, किसी भी इंडस्ट्री का नॉलेज लेना कोई बड़ी बात नहीं है, स्टॉक मार्केट का भी आप नॉलेज ले सकते हो। मैं एग्जांपल स्टॉक मार्केट का ही लेने वाला हूं। टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर है न्यूज़लेटर के आपके, आपको पैसा कमाना है टेन थाउज़ेंड सब्सक्राइबर के साथ। स्टॉक मार्केट में बहुत सारे टॉपिक होते हैं जिस पर आप वेबिनार कर सकते हो। आपके यदि न्यूज़ लेटर पे टेन थाउज़ेंड सब्सक्राइबर हो यदि आप एक वेबिनार की एड निकालते हो कि आज मैं निफ्टी फिफ्टी पे आपको सिखाने वाला हूं, वेबिनार आप ज्वाइन कर सकते हो, लाइव वेबिनार सिर्फ आप नाइनटी नाइन रुपीज चार्ज करोगे दोस्तों। समझिए नाइनटी नाइन रुपीज चार्ज करके आप सिर्फ यहाँ पे मेल कह सकते हैं कि हिसाब से सेंड करोगे। कितने टेन थाउजेंड आपके सब्सक्राइबर है, हमें पता है कि टेन थाउजेंड लोग आपके वेबिनार को ज्वाइन नहीं करेंगे। कितने परसेंट ज्वाइन करेंगे? ईमेल मार्केटिंग का एवरेज दोस्तों कन्वर्जेशन रेट है फोर्टी परसेंट, मैं सिर्फ थ्री परसेंट लेके चलता हूँ। आपके टेन थाउजेंड मेल सब्सक्राइबर में से सिर्फ यदि थ्री हंड्रेड लोग भी, और मैं बहुत कम प्राइस ले रहा हूं, नाइनटी नाइन रुपीज आपको भी पता है बहुत कम है, ninety nine into three hundred rupees कितने हो गए दोस्तों, आप कैलकुलेशन लगा लीजिए। मैं सौ रुपये लेके चलता हूं, थर्टी थाउजेंड रुपीज हो गए। आप एक वेबिनार के एक घंटे से थर्टी थाउजेंड रुपीज कमा लोगे। और मैं ये नहीं कह रहा कि आप यहां पे तुरंत कमाओगे। आप सोचिए कि आज आपने न्यूज़लेटर शुरू किया, आपके चार साल बाद टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर हुए, जो कि बड़ी बात नहीं है, चार साल बाद तो बना सकते हो ना। आपने वीक में सिर्फ एक वेबिनार किया, थर्टी थाउजेंड रुपीज, चार वीक होते हैं एक महीने में, कितने हो गए चार वीक के, आपका one lakh twenty thousand rupees का दोस्तों प्रॉफिट हो गया आपका। साल का कितना हो गया? साल का दोस्तों आप पंद्रह लाख रुपीस लोग कमा भी रहे हैं, ये सब चीज करके लोग कमा रहे हैं इंडिया में, बता नहीं रहा कोई। जो आप यूट्यूब पे इंफॉर्मेशन देखते हो ना बॉस, पैसा कमाने को लेके, वह सिर्फ यहाँ पे चुल्लू भरी है। जो भी लोग बहुत सारे तरीके से पैसा कमाते हुए बताते नहीं है। महीने का एक लाख बीस हजार हो गया सिर्फ नाइनटी नाइन रुपीज के थ्री परसेंट के कन्वर्जेशन के साथ। साल का सोच लीजिए पंद्रह लाख। कौन से करियर में आपको पंद्रह लाख मिलता है दोस्तों विदाउट ग्रेट नॉलेज? कहीं नहीं मिलेगा। ये दोस्तों मैंने वर्स्ट कंडीशन बात कर दी कि आज आप न्यूज़ लेटर शुरू करते हो, मैं स्टॉक मार्केट का नहीं बताता, सिर्फ स्टॉक मार्केट का नहीं बताता हूं, मैं बहुत सारी इंडस्ट्री का आपको बताता हूं। आप ट्रैवल में भी ये सारी चीजें अप्लाई होती है, जितनी भी नीश होती है, टेक्नोलॉजी है, ऑनलाइन बिजनेसेस है, एंटरप्रेन्योरशिप है, जितने भी नीश है, वे नीश में दोस्तों ये सारी चीजें पॉसिबल है। और मैंने आपको वर्स्ट कंडीशन बताई कि आप चार साल बाद वर्स्ट कंडीशन में पंद्रह से बीस लाख रुपीस कमा सकते हो। ग्रेट पोजीशन क्या है यहाँ पे? ग्रेट पोजीशन दोस्तों ये है कि धंधे का एक असूल है कि धंधा टाइम के साथ बदलता है। ये बात जो बंदा समझ गया वही धंधा सफलतापूर्वक बना सकता है। एक टाइम था जब धंधा मतलब सिर्फ ऑफलाइन धंधा चलता था, और एक टाइम आया था तीन से चार साल पहले कुछ और चलता था मार्केट में, ग्रेट प्रोडक्ट, फैंसी प्रोडक्ट। आज मार्केट में दोस्तों टाइम बदल चुका है, आज टाइम डिस्ट्रीब्यूशन का आ चुका है। प्रोडक्ट तो बनाने की जरूरत नहीं है, हर एक कंपनी अपने अफिलिएट प्रोडक्ट क्यों लेके आ रही है, अफिलिएट प्रोग्राम क्यों लेके आ रही है? क्योंकि प्रोडक्ट में कंपटीशन बहुत बढ़ चुकी है दोस्तों। आज डिस्ट्रीब्यूशन का खेल है। आपके न्यूज़ लेटर पे टेन थाउजेंड सिर्फ स्टॉक मार्केट वाले सब्सक्राइबर है, जो बंदे स्टॉक मार्केट को यहाँ पे समझते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर है। बहुत सारे इवेंट होते हैं, इवेंट ऑर्गेनाइजेशन को यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट करनी पड़ेगी, कहाँ पे करेंगे? तो वे आपके न्यूज़ लेटर में एडवर्टाइजमेंट करेंगे, क्योंकि न्यूज़ लेटर आपका है बॉस। आपने तो लाइफ टाइम के लिए टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर ऑन किए है, अब आप खुद की प्रोडक्ट नहीं, आप खुद की प्रोडक्ट नहीं दोस्तों, वापस रिपीट कर रहा हूं, आप और hundreds of product stock market related promote कर सकते हो, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का पार्टनरशिप बना सकते हो। लोग बना भी रहे लेकिन लोग बता नहीं रहे। बड़े बड़े दोस्तों यहाँ पे इवेंट होते हैं, ऑफलाइन इवेंट, जैसे कि स्टॉक मार्केट के इवेंट होते हैं, तो उनकी फीस पर डे की thousand rupees, two thousand rupees होती है एक पर्सन की। वो लोगों को पसंद है इवेंट करना, लोगों को पसंद है ऑफलाइन इवेंट में जाना। कहाँ पे करेंगे इवेंट की एडवर्टाइजमेंट? आपके न्यूज़ लेटर में करेंगे। प्रॉब्लम ये है कि ज्यादातर जो आप व्यूअर है ना, वे शायद यंग एज वाले हैं और उन्हें लगता है कि जितना पैसा उनके पास होता है उतना ही दुनिया के पास होता है। वैसा नहीं होता है। लोगों के पास बहुत पैसा है खर्च करने के लिए, खास करके एक्सपीरियंस पे, इवेंट पे लोग बहुत पैसा खर्च करेंगे। मैं वर्स्ट कंडीशन बता रहा हूं दोस्तों, आपके टेन थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड किसी भी निश कैटेगरी के न्यूज़ लेटर सब्सक्राइबर के साथ आप सिर्फ इवेंट की टिकट बेच के, आप ऑनलाइन वेबिनार की टिकट बेच के पंद्रह बीस लाख रुपए कमा सकते हो। पंद्रह बीस लाख रुपए दोस्तों, एक डॉक्टर दस साल पढ़ाई करता है, बाद में एमडी बनने के बाद उनकी गवर्नमेंट की जॉब लगती है तो बीस तीस लाख रुपीस मिलते हैं उन्हें। समझ सकते हो आप कितना हार्डवर्क। और आप ये चीजें पार्ट टाइम में कर सकते हो। मैंने न्यूज़लेटर का बिजनेस क्यों शुरू किया? क्योंकि मुझे पता है कि मैं फ्यूचर में यदि कोई और बिजनेस में एंट्री लूंगा, ऑफलाइन बिजनेस में टाइम के साथ यदि मैं एंट्री लूंगा तो मैं इस बिजनेस को भी ऑटोमेट कर दूंगा। यहाँ पे इतना टाइम नहीं देना पड़ता, न्यूज़लेटर बिजनेस पार्ट टाइम में भी हो सकता है। इसीलिए दोस्तों एक और ये तगड़ा रीजन है कि मैंने यहाँ पे न्यूज़ लेटर बिजनेस को चूज किया। अब आपको लगता होगा कि सब्सक्राइबर कैसे लेके आने, ये आपका प्रॉब्लम है ना, समस्या। यही तो दोस्तों गलती कर रहे हो आप कि आपको करना लाइफ में कुछ होता नहीं है। देखिए कड़वी बात बता रहा हूं, लेकिन ये बात आपको आंखें खोल देगी और आपको लगेगा कि सब्सक्राइबर कहां से लेके आओगे। सब्सक्राइबर कैसे मिलते हैं दोस्तों? जब आप कंटेंट देते हो, वैल्यू देते हो। आप वीडियो यहां तक क्यों देख रहे हो? क्योंकि आपको पता है वैल्यू दे रहे हो। तो आप किसी भी एक कैटेगरी में टाइम देके देखिए, चार साल जब आप किसी भी एक कैटेगरी में देते हो ना, कितनी भी मुश्किल कैटेगरी हो, आप वह कैटेगरी के मास्टर बन जाते हो। आपकी एज आज देख लीजिए, तीन से चार साल बाद खत्म, आप मास्टर बन गए कैटेगरी के। न्यूज़लेटर सब्सक्राइबर दोस्तों आपको मिलेंगे ही मिलेंगे जब आप वैल्यू प्रोवाइड करोगे। यूट्यूब चैनल बना लीजिए, वहां से सब्सक्राइबर लेके आइए। ब्लॉगिंग ग्रेट तरीका है, वहां से लेके आइए। व्हाट्सएप पे बहुत सारे ग्रुप है, फेसबुक पे है। अब ये सारी चीजें दोस्तों आपको करनी पड़ती है। एक आपको ग्रेट एग्जांपल दूंगा और वीडियो यहाँ पे एंड कर दूंगा कि कितने लेवल पे मेहनत करनी पड़ती है। हमारे शहर में एक होटल है दोस्तों, सरोवर पोर्टिको करके, ऐसा ही कुछ नाम है, फ्रेंचाइजी है, फाइव स्टार होटल कुछ है। उनका ओनर दोस्तों क्यों वे सफल होते हैं? सबसे तगड़ा रीजन मैं शेयर कर रहा हूं। बड़े लोग बड़े क्यों होते हैं, अमीर लोग अमीर क्यों होते हैं? क्योंकि वे जो चीज ठान लेते हैं ना, वह चीज वे कंप्लीट कर लेते हैं। जो उनका ओनर होता है, सरोवर पोर्टिको फ्रेंचाइजी का ओनर, फाइव स्टार होटल का मालिक समझ लीजिए, मेरे शहर के फाइव स्टार होटल का मालिक दोस्तों मेरे घर पे आके मुझसे हाथ मिलाता है, मेरे घर पे आके मुझसे हाथ मिलाता है। क्यों हाथ मिलाता है पता है? क्योंकि वह बंदा इलेक्शन में खड़ा हुआ था मेरे शहर से, मेरे शहर से इलेक्शन में खड़ा हुआ था विधायक बनने के लिए, कह सकते हैं सांसद बनने के लिए। जो जीत का जुनून होता है वह शहर के हर एक घर पे जाके दोस्तों, हर एक पर्सन से जो वोट के लिए एलिजिबल है, उन्हें यहाँ पे हाथ मिला के कहता है कि मुझे वोट दीजिएगा।
वे नहीं सोचते, शर्म उन्हें नहीं होती है। वे दोस्तों एक ही चीज पे फोकस करते हैं, यदि करना है तो बॉस करना है, समझ सकते हो, उनको जरूरत नहीं है। फाइव स्टार होटल का ओनर है, उन्हें इतना कमाने की जरूरत नहीं है, उनके ऑलरेडी बहुत सारे फैक्ट्रीज भी चल रहे हैं, फिर भी वे सांसद बनने के लिए अपना जो एक काम हाथ में लेते हैं कि बॉस करना है तो करना है, वे चीजें करने के लिए यदि वे मेरे घर पे आके मुझसे हाथ मिला सकता है, इतने बड़े लेवल का, इतने बड़े दर्जे का यहाँ पे बंदा, क्योंकि उन्हें जीत चाहिए थी, काम कर लिया एक महीना यहाँ पे कुछ नहीं सोचते, उन्हें शर्म नहीं होती, जीत मिल गई दोस्तों आज, आज वे बंदा जीत गया, क्योंकि वे बंदा कभी शर्म नहीं रखता है, एक एक घर पे जाके हाथ मिला लिया। वैसे ही दोस्तों न्यूज़ लेटर सब्सक्राइबर में यदि आपको लाने हैं तो ये सब कुछ भी आप कर सकते हैं, यदि आपको पैसा कमाना ही है। कहना यही चाहता हूँ दोस्तों कि यदि एक बार आप शुरू करते हो फिर करना है तो करना है। ऐसे जब दोस्तों आप, आपको कोई केस स्टडी देने वाला पर्सन रियल लाइफ की होता नहीं है, इसलिए आपको लगता है कि चीजें पॉसिबल नहीं है। जीतने वाले पर्सन में दोस्तों एक ही चीज होती है कि करना है तो करना है। यदि न्यूज़ लेटर आपने स्टॉक मार्केट में किसी भी न्यूज कैटेगरी में बना लिया, फिर दिमाग में डाल दीजिए कि इंडिया का सबसे बड़ा इस कैटेगरी का न्यूज कैटेगरी का न्यूज़ लेटर बनाना है तो बनाना है। दोस्तों सोच लीजिए एक बार, मैं वापस बोल रहा हूं, सिर्फ टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर के साथ यदि पंद्रह बीस लाख रुपए बन सकते हैं, इंडिया का सबसे बड़ा न्यूज़ लेटर जब आपका बन जाएगा, क्यों नहीं बन सकता? क्योंकि ये आज शुरू हो सकता है। ट्यूटोरियल मैंने इसलिए डाला है कि जितना हो सके उतना फ्रैक्शन में कम कर दो। फ्रैक्शन होता है दोस्तों किसी भी चीज में, फ्रैक्शन का मतलब क्या हो गया कि मैंने एक शॉर्ट वीडियो बना दिया, न्यूज़ लेटर शुरू किया, करोड़ों कमाए। अब आपको बनाना भी है लेकिन आपको नॉलेज नहीं होगा पूरा, इसलिए 99% जो कुछ भी लाइफ में करना चाहते हैं वे रुक जाते हैं। इसलिए मैंने पूरा ट्यूटोरियल डाल दिया है दोस्तों कि अब आपके पास फ्रैक्शन भी नहीं होना चाहिए, आप शुरू कर सकते हो आज ही। ये सारे रीजन थे दोस्तों, इसलिए मैंने न्यूज़ लेटर बिजनेस को शुरू किया, क्योंकि फ्यूचर में जब मैं जब चाहूँ तो इस न्यूज़ लेटर को एज अ डिजिटल एसेट्स एक तगड़े अमाउंट में सेल कर सकता हूँ, मैं पार्ट टाइम में ऑटोमेट भी कर सकता हूँ और मैं लाइफ टाइम के लिए यहाँ से पैसा कमा सकता हूँ। क्योंकि आज बिजनेस की जो डेफिनेशन है चेंज हो चुकी है, आज डिस्ट्रीब्यूशन एक धंधा बन चुका है। जो ये नहीं समझेंगे वे हमेशा स्ट्रगल करते रहेंगे और कभी लाइफ में बिजनेस नहीं बना पाएंगे। चलिए आज का जो मैंने वीडियो बना दिया, डीप डाइव अनकट, यहाँ पे सारी लर्निंग शेयर कर दी आपके साथ। मिलता हूँ अगले वीडियो में, कोई डाउट अमाउंट में जरूर बताइएगा। धन्यवाद। फ्रॉम Savan Sojitra.